अब तक की कहानी में आपने देखा कि नीलम और उसका परिवार सर्प कन्या के चंगुल से तो छूट जाता है, मगर कहानी में वहाँ ट्विस्ट आता है जब राजेश और मोहिनी गायब हो जाते हैं, जिन्हें किसी और ने नहीं, बल्कि मनिका ने ही गायब किया था। वहीं दूसरी ओर नीलम और कनिष्क मनिका से बात करने जाते हैं और उन्हें गुफा में किलविक्ष मिलता है। वो दोनों किलविक्ष को देखकर चौंक जाते हैं और तभी मनिका भी अपने असली रूप में आ जाती है। नीलम और कनिष्क को पता चलता है कि कुसुम ही मनिका का रूप लेकर नीलम से कनिष्क को दूर करने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि कुसुम नीलम से जलती थी और कनिष्क को प्रेम करती थी। पर कनिष्का और नंदू मिलकर राजेश और मोहिनी को बचा लेते हैं और फिर नीलम अपने नागिन रूप में आ जाती है और कुसुम खाई में गिर जाती है। नीलम किलविक्ष को भी मार देती है। अब देखिए आगे की कहानी। नीलम और उसका परिवार घर वापस आ जाता है। देखिए नीलम के पापा, आखिर हमारे बच्चों ने हमारे परिवार को इस बड़े खतरे से बचा ही लिया।
पर अगर वो सर्पकन्या थी तो मेरी जीजी कहाँ है?
तभी घर के अंदर से राजेश की मिर्जापुर वाली असली बहन निकल कर आती है। राजेश, मैं यहाँ हूँ। राजेश बुआ जी को देखकर बहुत खुश होता है और दोनों गले लगते हैं।
जीजी आप कहाँ चली गई थी?
राजेश, मुझे ज़्यादा कुछ याद नहीं। उस दिन मेरी ट्रेन मिर्जापुर से समय से आधा घंटा पहले ही आ गई थी और वहाँ काले कपड़ों में एक लड़की मेरे नाम की प्लेट लेकर खड़ी थी। मुझे लगा तुमने किसी को मुझे लेने के लिए भेजा है और फिर मैं उसके साथ गाड़ी में बैठकर चली गई। उसके आगे मुझे कुछ भी याद नहीं है। तभी कनिष्क और करण बताते हैं।
मैं बताता हूँ काका, सर्पकन्या ने उस दिन इन्हें गायब कर कैद कर दिया था और कल सर्पकन्या के जाने के बाद रात में करण ने मुझे सारी बात बताई।
पर तुम्हें ये कैसे पता चला था कि सर्पकन्या ने बुआ जी को कहाँ रखा है?
मुझे याद आया कि जब वो बुआ जी बनकर आई थी तब उसने ये बोला था कि मिर्जापुर की सभी बसें देरी से आई हैं, जबकि हमारी बुआ जी तो उस दिन ट्रेन से आने वाली थी। तब मैंने कनिष्क को बस स्टैंड के पास वाले खंडर में जाकर देखने को कहा और जब मैं वहाँ गया तो मैंने देखा उस दुष्ट लड़की ने हमारी बुआ जी को खंडर में रस्सी से लटका रखा था। फिर मैंने इन्हें वहाँ से निकाला और घर ले आया। अब ये बिल्कुल ठीक है।
करण और कनिष्क की बातें सुनकर राजेश और मोहिनी उनके आगे हाथ जोड़ लेते हैं।
बेटा, तुम दोनों का एहसान मैं कैसे चुकाऊं? कल की होली में ढेर सारे रंगों के साथ चुका देना अंकल जी।
अंकल आंटी नहीं, अब से तुम भी हमें माँ बाबा ही बुलाओगे और तुम्हारी शादी हम होली के अगले दिन कर देंगे, ताकि अब हमारे बच्चों को कोई भी अलग नहीं कर सके। तभी कनिष्का हल्का सा खांसती है।
हाँ छोटी, तेरी भी शादी करवाएँगे तेरे करण से।
और सभी लोग हंसने लगते हैं। कनिष्का भी शर्मा जाती है और सभी सोने चले जाते हैं। अगली सुबह घर में होली की तैयारी ज़ोर शोर से चल रही थी। नीलम बेटा, आज सभी को सफ़ेद कपड़े पहनने हैं। मैंने और तुम्हारे पापा ने बाहर होली की पार्टी रखी है, जिसमें तुम्हारे कॉलेज के दोस्त भी आ रहे हैं। जल्दी से तैयार हो जाओ। मोहिनी ये बोलकर चली जाती है और नीलम मोहिनी की बात सुनकर अचानक उदास हो जाती है।
क्या हुआ नीलम, तुम ठीक तो हो ना?
हाँ, बस मुझे कुसुम की याद आ गई थी। उसने ऐसा क्यों किया कनिष्क? वो मेरी सबसे अच्छी दोस्त थी। काश वो भी मुझे अपना दोस्त मानती तो आज हर साल की तरह हम इस बार भी साथ में होली खेलते। ये कहकर नीलम रोने लगती है। <laughs> और कनिष्क उसे गले लगा लेता है। होली का फ़ंक्शन शुरू होता है। बाहर बगीचे में चारों ओर रंगों के थाल रखे हुए हैं। लाल, गुलाबी, हरे, पीले रंग बहुत सुंदर लग रहे हैं। राजेश मोहिनी भी सफ़ेद कपड़े पहने हुए दरवाजे पर खड़े होकर लोगों का स्वागत कर रहे हैं। नीलम और कनिष्का भी तैयार होकर बाहर आते हैं। तभी कनिष्क की नज़र नीलम पर पड़ती है। नीलम सफ़ेद रेशम की साड़ी में बहुत सुंदर लग रही थी और कनिष्का ने सफ़ेद रंग का सलवार कमीज पहना था।
यार मेरी नीलम कितनी सुंदर लग रही है। और मेरी कनिष्का भी बहुत प्यारी लग रही है। आओ इन्हें रंग लगाते हैं।
और कनिष्क पीछे से जाकर नीलम को पकड़ लेता है और उसके चेहरे पर ढेर सारा रंग लगा देता है। अच्छा बच्चू, मुझसे शैतानी, अभी बताती हूँ तुमको। कनिष्क नीलम को रंग नहीं लगाने देता और मस्ती करता हुआ घर के अंदर चला जाता है। नीलम भी कनिष्क को ढूंढते हुए घर के अंदर चली जाती है। कनिष्क, इतने दिन से जो तुम मुझे तंग कर रहे थे, आज मैं उसका बदला तो लेकर रहूँगी। और हँसते हुए उसे ढूंढते हुए अपने कमरे में चली जाती है। वहीं करण भी कनिष्का को रंग लगाने के लिए मुट्ठी में रंग भरकर उसके पास जाता है।
कनिष्का, अपनी आँखें बंद करो ना जरा।
अच्छा उल्लू राम, अभी बंद करती हूँ आँखें। जैसे ही करण कनिष्का को रंग लगाने वाला था, तभी कनिष्का के कुछ दोस्त मिलकर करण पर पानी के गुब्बारे मारने लगे और दो ही मिनट में करण एकदम लाल पीला भूत बन गया।
अच्छा कनिष्का की बच्ची मेरे साथ छेड़खानियाँ, अभी रुक, तुझे मैं सबक चखाता हूँ।
और करण रंगों का एक थाल उठाकर कनिष्का की तरफ़ फेंक देता है और ऐसे ही सभी लोग होली का पूरा आनंद लेते हैं। नीलम और कनिष्क अपने कमरे में जाते हैं। कनिष्क, आज तो तुम्हें सबसे पहले मैं ही रंग लगाऊँगी। और कनिष्क अपने गाल को नीलम के आगे कर देता है। अरे, इतनी जल्दी हार मान गए? अभी तो मज़ा आने लगा था।
नीलम, मैं तो उस वक्त ही तुम्हारे आगे हार गया था, जब तुमसे प्यार हुआ था मुझे। तुम्हें याद है, हम पहले किस तरह होली मनाते थे?
नहीं कनिष्क, मुझे वो चीज़ें याद नहीं आ रही।
कोई बात नहीं नीलम, उदास मत हो।
कनिष्क अपना हाथ नीलम के सिर पर फेरता है और उसे गले लगाता है।
अब तुम भी वो देख सकोगी जो मेरी यादों में है।
कनिष्क और नीलम जंगल में फूलों के बीच होली खेल रहे थे। चारों ओर रंग बिरंगे फूल और रंग उड़ रहे थे। वहाँ कनिष्क और नीलम सफ़ेद कपड़े पहने हुए नृत्य कर रहे थे और एक दूसरे को रंग लगा रहे थे और पूरा नागलोक उन्हें नृत्य करता देख प्रसन्न हो रहा था और उनके ऊपर फूलों की बारिश कर रहा था। नृत्य करते हुए कनिष्क और मनिका कभी सांप रूप में आ जाते तो कभी मानव रूप में। चारों ओर बस खुशियाँ ही खुशियाँ थी। नीलम कनिष्क द्वारा दिखाया गया ये दृश्य देखकर बहुत खुश होती है कि तभी वो रोने लग जाती है।
क्या हुआ नीलम? तुम क्यों रो रही हो?
वो कनिष्क, तुम और मनिका साथ कितने खुश थे, मगर फिर उस किलविक्ष के श्राप ने सब खत्म कर दिया, वरना आज मनिका ही होती तुम्हारे साथ, मैं नहीं, मुझे तो ठीक से कुछ याद भी नहीं है।
नहीं नीलम, ऐसा कुछ नहीं है। अगर तुम्हें याद नहीं है तो हम फिर से अपनी नई यादें बनाएँगे, साथ जीवन जीकर।
और नीलम को गले लगा लेता है। कनिष्का भी नीलम को ढूंढते हुए घर के अंदर आ जाती है और नीलम को उदास देखती है। कनिष्का अपने हाथों का रंग नीलम पर फेंक देती है। बुरा ना मानो, होली है। <laughs> ओहो नीलम, आज इतना खुशी का दिन है। अभी होली, रात में शादी और तुम हो कि फिर से रोने लग गई हो। आओ ना चलो, अब सब डांस करते हैं। करण कनिष्क को साइड में ले जाकर बात करता है।
कनिष्क, मैंने भाँग का इंतज़ाम कर दिया है। कहो तो इस बार की होली सबसे यादगार बना दें।
राजेश और मोहिनी भी होली खेलने आ जाते हैं और करण और कनिष्क मिलकर सबको भाँग पिला देते हैं। कुछ देर बाद सब भाँग के नशे में बगीचे में झूमते नज़र आते हैं। कनिष्क और नीलम डांस करते हैं। करण और कनिष्का भी डांस करते हैं। तभी राजेश मोहिनी का हाथ पकड़कर उसे नचाता है और भाँग पीकर मिर्जापुर वाली बुआ जी तो लखनवी ठुमके भी लगाने लगती हैं। बुआ जी को ऐसा नाचता देख सभी बहुत खुश होते हैं और सब एक साथ डांस करते हैं। परिवार की ये खुशी देख नीलम की आँखों में आँसू आ जाते हैं और तभी अचानक कनिष्क अपनी जेब में से एक हीरे की अंगूठी निकालकर नीलम के सामने घुटने पर बैठकर उसे प्रपोज करता है।
Neelam will you marry me?
मैं जन्म जन्म से बस तुमसे ही प्यार करता हूँ और तुम्हारे साथ ही रहना चाहता हूँ। मुझसे आज ही शादी करोगी?
ये देख नीलम उसे उठाकर गले से लगा लेती है और कनिष्क नीलम को अंगूठी पहना देता है और सब होली का भरपूर आनंद लेते हैं। तभी एक वहीं रहस्यमयी लड़की दोनों के पीछे से गुजरती है और अपनी सफ़ेद साड़ी का पल्लू कनिष्क के ऊपर लहराती है। कनिष्क मुड़कर देखता है तो वहाँ कोई नहीं था और उसे अपना वहम समझता है। शादी, वो भी आज? मैं देखती हूँ कैसे होगी शादी। शाम होते ही राजेश मोहिनी मंदिर में कनिष्क नीलम और करण और कनिष्का की शादी की तैयारी करते हैं। नीलम बिटिया, ये लो तुम्हारा दुल्हन का जोड़ा। जल्दी से तैयार होकर नीचे आ जाओ। बेचारा कनिष्क भी अब तड़प रहा होगा। <laughs> नीलम शर्मा जाती है। दूसरी ओर भूरा अपनी गुफा में किलविक्ष की मौत का सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाता और ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है।
आप मुझे छोड़कर क्यों चले गए बाबा? पर मैं चुप नहीं बैठूँगा। मैं बदला लूँगा। आपकी मौत का सबको खत्म कर दूँगा।
और अपने हवन कुंड में एक मंत्र फूंक कर किसी को बुलाता है।
अब तुम्हें ही करना है जो करना है।
वहाँ कनिष्क और करण शादी के लिए मंडप में बैठे होते हैं। मोहिनी नीलम को लेने जाती है। नीलम नीलम बेटा, दरवाज़ा खोलो। मुहूर्त का समय हो रहा है मेरी बिटिया। पर अंदर से कोई आवाज़ नहीं आती है। मोहिनी बार बार दरवाज़ा खटकाती है। नीलम, क्या हुआ? तुम ठीक तो हो? दरवाज़ा खोलो बिटिया रानी, जल्दी करो। पर नीलम कोई जवाब नहीं देती। तभी मोहिनी की आवाज़ सुनकर वहाँ दुल्हन का जोड़ा पहने हुए कनिष्का भी आ जाती है। क्या हुआ काकी? आप इतना परेशान क्यों लग रहे हो? कनिष्का, नीलम दरवाज़ा नहीं खोल रही और ना ही जवाब दे रही है। कनिष्का अपने नागिन रूप में आकर दरवाजे के नीचे से कमरे में घुसती है और दरवाज़ा खोलती है। मोहिनी और कनिष्का देखते हैं कि नीलम तो अपने कमरे में है ही नहीं। ये क्या हुआ? कहाँ गई हमारी नीलम? अब किस शैतान की नज़र पड़ गई हम पर? तभी नीलम के बाथरूम का दरवाज़ा खुलता है, जिसमें से दुल्हन बनी नीलम बाहर निकलती है। नीलम ने सिर पर घूंघट कर रखा था, जिसमें से सिर्फ़ उसके होठ तक का चेहरा नज़र आ रहा था। नीलम, ये क्या तरीका है? तुम कुछ बोल क्यों नहीं रही थी? हमें कितनी चिंता हो रही थी तुम्हारी। वो वो माँ, मुझे शादी के नाम से थोड़ी घबराहट हो रही थी, इसलिए मैं डर गई थी। नीलम की बात सुनकर मोहिनी और कनिष्का हँसते हैं। और इतना लंबा घूंघट? भैया तो बेचारे तुम्हें देखने की तड़प में ही बूढ़े हो जाएँगे आज। <laughs> और फिर मोहिनी नीलम और कनिष्का को लेकर जाती है। कनिष्क नीलम को देखता है कि नीलम ने लाल रंग की शादी का जोड़ा पहना था और घूंघट किया हुआ था।
और करण कनिष्का को देखता है। कनिष्का भी बहुत सुंदर लग रही थी। दोनों आकर मंडप में बैठ जाते हैं। जैसे ही पंडित जी मंत्र पढ़ने शुरू करते हैं, तभी वहाँ एक लड़की आ जाती है। नहीं, रुक जाओ, ये शादी नहीं हो सकती। सब चौंक कर खड़े हो जाते हैं और सामने देखते हैं तो वहाँ नीलम खड़ी थी, जिसके सिर पर चोट लगी थी। उसके बाल बिखरे हुए थे।
अगर ये नीलम है तो मेरे बगल में बैठी ये लड़की कौन है?
ये नीलम है? तो फिर हम जिसे तैयार करके लाए हैं, वो कौन है? कनिष्का बेटा, इसलिए इस लड़की ने अपना चेहरा घूंघट से ढक लिया था, ताकि कोई पहचान न सके। तभी कनिष्क मंडप में बैठी लड़की का घूंघट उठाता है और उसे देखकर सब चौंक जाते हैं। कनिष्क देखता है कि वहाँ घूंघट के नीचे कोई और नहीं, बल्कि नीलम ही होती है। कनिष्क सामने देखता है तो सामने भी नीलम खड़ी होती है और मंडप में भी।
दो दो नीलम।
तभी सामने खड़ी हुई नीलम बोलती है, कनिष्क, मैं ही असली नीलम हूँ। इसने मुझे मारकर पीछे बाँध दिया था और खुद मेरी जगह ले ली। मंडप वाली नीलम, नहीं कनिष्क, तुम इसकी बात मत सुनो, असली नीलम मैं ही हूँ। देखो मेरी ओर, क्या तुम अपनी नीलम को नहीं पहचान सकते? ये लड़की झूठ बोल रही है, इसकी मत सुनो। नहीं कनिष्क, ये झूठ बोल रही है, मैं ही हूँ तुम्हारी नीलम। ज़रूर ये किसी की चाल है, ये दुनिया हमें एक नहीं होने देगी, तुम इसकी बिल्कुल मत सुनो। और कनिष्क को समझ नहीं आता कि असली नीलम कौन है। वो एक एक कर दोनों की ओर देखता है, मगर दोनों ही असली लग रही थी। अब देखिए नागिन सीजन थ्री का लास्ट चैप्टर हमारे चैनल anim stories पर। कैसे नीलम और कनिष्क की कहानी होती है पूरी, या इस जन्म में भी दोनों की प्रेम कहानी रह जाएगी अधूरी, जानने के लिए देखते रहिए नागिन सीजन थ्री। कहानी जारी रहेगी। कैसा लगा आपको हमारा आज का एपिसोड? हमें लाइक और कमेंट के माध्यम से जरूर बताएँ। आगे के एपिसोड देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल anim stories और हाँ, बेल आइकॉन जरूर दबाएँ ताकि आपको आने वाले सारे एपिसोड्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। New episodes only Anim stories पर।